नमस्कार बच्चों, आज हम आपके व्यवसायिक अध्ययन की पुस्तक का आठवां अध्याय व्यवसायिक वित्त के स्रोत शुरू करने जा रहे हैं। बच्चों, यह एक लंबा लेकिन बहुत ही महत्वपूर्ण अध्याय है। जैसा कि आप नाम से ही थोड़ा समझ गए होंगे कि इस अध्याय में हम व्यवसाय के वित्त की बात करने वाले हैं। वित्त अर्थात पैसा, अर्थात व्यवसाय में लगाया गया कोष या उसमें निवेश की गई पूंजी। अब ये तो आप सबको पता ही है कि वित्त या पैसा किसी भी व्यवसाय के लिए शायद सबसे महत्वपूर्ण चीजों में से एक है। एक व्यवसाय करने के पीछे का मुख्य उद्देश्य भी यह होता है कि पैसा कमाया जाए। व्यवसाय चलाने के लिए पैसा चाहिए, व्यवसाय चलाकर उससे भी वापस हमें पैसा ही चाहिए। तो व्यवसाय में पैसा या वित्त सबसे जरूरी चीजों में से एक हो गई। इसकी आवश्यकता कई बार व्यवसाय शुरू करते ही होगी, कई बार उसके बाद भी पड़ेगी। समय-समय पर इसकी आवश्यकता पड़ती रहती है, चाहे वो मशीनरी, फर्नीचर आदि खरीदने के लिए हो या दिन प्रतिदिन के खर्चों को पूरा करने के लिए, जैसे कि कच्चा माल खरीदना, कर्मचारियों को वेतन देना आदि। इसी प्रकार से जब व्यवसाय को बढ़ाना होता है तब भी धन की आवश्यकता होती है। तो इन सभी आवश्यकताओं के अनुसार व्यवसाय में जो वित्त या धन की आवश्यकता होती है उसे दो श्रेणियों में बांटा जा सकता है, स्थायी पूंजी व कार्यशील पूंजी। स्थायी पूंजी वह पूंजी है जो व्यवसाय में लंबे समय के लिए लगाई जाती है, तो इसे व्यवसाय के मशीनरी, फर्नीचर आदि संपत्तियों में लगाया जाता है। इसे एक बार इस पूंजी को लगाकर फिर बार-बार इसे बदला नहीं जाता। ये एक स्थायी रूप से लगाई गई पूंजी होती है, जैसा कि व्यवसाय के संपत्तियों में लगाया जाता है। कार्यशील पूंजी वह पूंजी है जो व्यवसाय के दिन प्रतिदिन के कार्यों में आवश्यक धन के लिए चाहिए होती है, चाहे वो कच्चा माल खरीदना है, चाहे कर्मचारियों को वेतन देना हो। ऐसे जो दिन प्रतिदिन के कार्य हैं, इसके लिए जिस पूंजी की आवश्यकता पड़ती है उसे कार्यशील पूंजी कहा जाता है। अब बात करते हैं पूंजी के स्रोत की। अभी तो हमने बात की कि पूंजी दो प्रकार की होती है, एक स्थायी व दूसरी कार्यशील। अब चाहे स्थायी हो या कार्यशील हो, जब व्यवसाय को पूंजी चाहिए होती है तो उसे कहीं से उसे प्राप्त करना होता है। तो जहां से हम पूंजी प्राप्त करते हैं वो पूंजी के स्रोत कहलाते हैं।
तो पूंजी के स्रोतों को अलग-अलग प्रकार से वर्गीकृत किया जा सकता है। जैसे कि सबसे पहला, अवधि के आधार पर पूंजी के स्रोतों को तीन भागों में व्यक्त किया जा सकता है: दीर्घ अवधि, मध्य अवधि व अल्प अवधि के स्रोत। दीर्घ अवधि के स्रोत वो स्रोत कहलाते हैं जिनसे प्राप्त पूंजी पांच वर्ष से अधिक समय के लिए व्यवसाय में उपयोग की जा सके। इसके अलावा जो पूंजी एक वर्ष से पांच वर्ष के बीच के लिए हो उसे मध्य अवधि पूंजी व जो पूंजी एक वर्ष से भी कम के लिए हो उसे अल्प अवधि पूंजी का नाम दिया जाता है। इसी प्रकार स्वामित्व के आधार पर वित्त के स्रोतों को स्वामित्व स्रोत या ऋणगत स्रोत में वर्गीकृत किया जाता है। जो पूंजी व्यवसाय के स्वामियों द्वारा लगाई जाती है, या यूं कह लें कि जिस पूंजी को लगाने वाले व्यवसाय के स्वामी कहलाते हैं, वो पूंजी स्वामित्व पूंजी कहलाती है। वह जो पूंजी बाहर से ऋण के रूप में प्राप्त की जाए उसे ऋणगत पूंजी या कोष कहा जाता है। इसके अलावा पूंजी के स्रोतों के वर्गीकरण का एक और आधार है कोष की उत्पत्ति या धन की उत्पत्ति। यदि कोष या धन व्यवसाय के ही अंदर से निकाला जाए तो वह आंतरिक स्रोत कहलाता है। यदि उसे व्यवसाय के बाहर से प्राप्त किया जाए तो वह बाहरी स्रोत कहलाता है। तो इस प्रकार हमने देखा कि पूंजी के स्रोतों को तीन प्रकार से अलग-अलग वर्गों में बांटा जा सकता है, अवधि के आधार पर, स्वामित्व के आधार पर व उनकी उत्पत्ति के आधार पर। अब इन सभी आधारों से प्राप्त होने वाले अलग-अलग प्रकार की पूंजियों में से कुछ मुख्य पूंजी स्रोतों पर हम इस अध्याय में चर्चा करेंगे। जिन मुख्य स्रोतों पर हम चर्चा करेंगे ये बहुत ही महत्वपूर्ण स्रोत हैं। तो बच्चों, मैं चाहूंगा कि आप इन पर ध्यान दें, आप समझें कि ये क्या स्रोत हैं, कहां से आते हैं, वह इस स्रोत से पूंजी प्राप्त करने से क्या फायदा हो सकता है या क्या कमियां हो सकती है। क्योंकि एक व्यवसाय चलाने के लिए जब उसमें पूंजी की आवश्यकता होती है तो व्यवसायी यह देखते हैं कि ये जो अलग-अलग स्रोत हैं इनमें से किस स्रोत से पूंजी ली जाए। उसके लिए हमें सभी स्रोतों की गुण व कमियां देखनी पड़ेंगी। तो हम एक एक करके इन सभी को देखेंगे। सबसे पहला स्रोत है संचित आय। संचित आय का अर्थ होता है कि जब एक व्यवसाय अपने व्यवसाय में होने वाले लाभ की राशि को पूरी तरह लाभांश के रूप में बांटने के बजाय यदि उसे बचाने लगे, उसे संचयित करने लगे, सेव करने लगे, तो वह बचाई गई राशि, लाभ में से बचाई गई वह राशि संचित आय कहलाती है। जैसा कि नाम से स्पष्ट है कि आय में से संचित की गई राशि।
यह राशि व्यवसाय के बुरे समय में या किसी भी समय में बहुत अच्छे तरीके से उसके काम आती है, क्योंकि यदि एक व्यवसाय के पास संचयित राशि है, आय है, तो उसे कई बार छोटी-मोटी जरूरतों के लिए बाहर हाथ नहीं फैलाना पड़ता। आइए अब संचयित आय के कुछ मुख्य गुणों व अवगुणों पर चर्चा करें। यदि हम पहले गुणों की बात करें तो सबसे पहला और एक सरल गुण यह है इसका कि यह पूंजी का स्थायी स्रोत है। हमें इसे किसी को वापस नहीं करना है ना, यह हमारे व्यवसाय के लाभ से ही निकाली गई राशि है, तो यह हमारी राशि है, इसे हमें किसी को वापस नहीं करना पड़ेगा। इसी प्रकार इस पर हमें किसी को ब्याज, लाभांश या कोई भी अतिरिक्त लागत के रूप में कुछ भी नहीं देना पड़ता। तीसरा, क्योंकि यह आंतरिक स्रोत है, इसीलिए इसका उपयोग करने से व्यवसाय के संचालन व स्वतंत्रता में कोई बाधा नहीं आती। व्यवसाय का संचालन व स्वतंत्रता, उसकी लोचपूर्णता पहले की जैसे ही बनी रहती है। यह व्यवसाय को किसी दूसरे के ऊपर आश्रित नहीं करता। इन गुणों के बाद यदि कुछ अवगुणों पर चर्चा की जाए तो सबसे पहली चीज यह निकल कर आती है कि यदि एक व्यवसाय जरूरत से ज्यादा आय संचित करने लग जाए तो इसका अर्थ यह होगा कि वह अंशधारकों को लाभांश कम दे रहा है बार-बार। इससे अंशधारकों में असंतोष पैदा हो सकता है, क्योंकि अब उन्हें पहले से कम लाभांश मिलेगा, तो जब वो असंतोष में होंगे तो इसका कंपनी के अंशों के बाजार मूल्य पर बुरा प्रभाव पड़ेगा। दूसरा अवगुण है कि क्योंकि किसी भी व्यवसाय में लाभ की स्थिरता हमेशा समान नहीं रहती, लाभ कभी होगा कभी नहीं, कभी ज्यादा कभी कम, ऐसे में हम इस पर कितना आश्रित रहें, यह पूंजी का एक अनिश्चित स्रोत बन जाता है। फिर इसके अलावा एक बहुत ही महत्वपूर्ण चीज इसमें ध्यान देने वाली यह है कि कई बार बहुत सी फर्में इस पूंजी की एक आंतरिक छुपी हुई लागत पर ध्यान नहीं देते। हमें यह लगता है देखने में कि इस पूंजी की तो कोई लागत ही नहीं है, ये सबसे बढ़िया पूंजी है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। इस पूंजी की भी एक छिपी हुई लागत है जिस पर ध्यान देना अनिवार्य है। वो लागत क्या है? जब हम जरूरत से ज्यादा लाभ को संचित करने लग जाते हैं, बचाने लगते हैं, उसे अंशधारकों में नहीं देते, तो धीरे-धीरे अंशधारक असंतुष्ट होते हैं। शेयर बाजार में कंपनी के प्रति एक नकारात्मक भावना उत्पन्न होती है कि यह कंपनी अपने अंशधारकों को लाभांश नहीं देती या बहुत कम देती है।
धीरे धीरे इसके कारण कंपनी के अंशों की या शेयर की मार्केट में या बाजार में कीमत गिरने लगती है। जब अंशों की बाजार कीमत गिरती है तो अंततः इसका भारी नुकसान कंपनी के अंशधारकों या स्वामियों को उठाना पड़ता है, उनकी संपत्ति कम हो जाती है। यह एक बहुत बड़ी लागत मानी जाती है जिस पर हमें ध्यान देना पड़ेगा, इसलिए हम बहुत ज्यादा आय को संचित नहीं कर सकते। तो बच्चों, यह था संचित आय, जो कि एक अच्छा स्रोत तो है, लेकिन इस पर बहुत ज्यादा आश्रित नहीं करना चाहिए क्योंकि दीर्घ अवधि में यह नुकसान भी दे सकता है। अब आगे चलते हैं। अगला स्रोत है व्यापारिक साख। व्यापारिक साख एक व्यापारी द्वारा दूसरे व्यापारी को वस्तुओं व सेवाओं के क्रय के लिए दी गई उधार की सुविधा को कहते हैं। हम जानते हैं कि कई बार एक व्यापारी अपने व्यवसाय के कच्चे माल या कई वस्तुओं या सेवाओं को किसी अन्य व्यापारी से उधार में खरीदता है। इस उधार की सुविधा को व्यापारिक साख कहते हैं। व्यापारिक साख बिना तुरंत भुगतान किए माल की आपूर्ति की निरंतरता बनाए रखती है, इसलिए इसे एक अच्छा स्रोत माना जाता है। हालांकि यह एक अल्पकालीन स्रोत है। आप व्यापारिक स्रोत कई वर्षों के लिए नहीं प्राप्त कर सकते, कुछ महीनों या दिनों के लिए होता है। इसके मुख्य लाभ इस प्रकार है। पहला, यह बड़ा ही सुविधाजनक व एक सतत स्रोत है, क्योंकि आपके जो पूर्ति करता है, आपके जो व्यापारी हैं जिनसे आप सामान खरीदते हैं, वो निरंतर आपको यह उधार प्राप्त करते हैं, तो ये एक सतत यानी निरंतर स्रोत है। दूसरा, यदि ग्राहक की साख की स्थिति का विक्रेता को ज्ञान हो, यानी यदि मान लीजिए हम ग्राहक हैं, हम एक व्यापारी से कच्चा माल उधार खरीदते हैं और वह यदि हमें अच्छे से जानता हो, उसे पता हो कि हमारी साख की स्थिति ठीक है, तो वह हमें तुरंत साख दे देगा, यानी कि यह पूंजी का एक बड़ा ही शीघ्र प्राप्त होने वाला स्रोत है। तीसरा, यह हमारे व्यवसाय की बिक्री को बढ़ाए रखने, बनाए रखने व आगे बढ़ाने में सहायता करती है, क्योंकि इसके द्वारा हमें कच्चे माल की अच्छे से पूर्ति होगी तो हम अपने व्यवसाय में बिक्री को निरंतर बना पाएंगे। चौथा, इस पूंजी से हमारी संपत्तियों पर सामान्यतः कोई प्रभार नहीं पड़ता। ये कोई ऐसा ऋण या लोन नहीं है जिसके लिए हमें अपनी संपत्तियां गिरवी रखनी पड़े। ये थे इसके कुछ लाभ। यदि हानियों की बात करें या सीमाओं की बात करें तो सबसे पहली सीमा यह है कि कई बार जब व्यापारिक साख बहुत आसानी से मिल जाता है तो कई फर्म इसके कारण अति व्यापार करने लगते हैं। वो कुछ ज्यादा ही कच्चा माल खरीद के जुटाने लगते हैं, कुछ ज्यादा ही वस्तुएं या स्टॉक जमा करने लगते हैं, जो कि फर्म के लिए जोखिम का कारण बनता है। दूसरा, इस माध्यम से केवल सीमित कोष ही जुटाए जा सकते हैं, आप बहुत बड़ी संख्या में ऋण प्राप्त नहीं कर सकते इससे। वह तीसरा, यह धन एकत्रित करने के अन्य स्रोतों की तुलना में अधिक खर्चीला माना जाता है। ये थे व्यापारिक स्रोत के लाभ व उसकी कमियां।
आइए अब बात करते हैं तीसरे स्रोत की। तीसरा स्रोत है लीज वित्तीयन या लीज फाइनेंस। बच्चों, लीज एक प्रकार का अनुबंध या कॉन्ट्रैक्ट होता है जिसमें एक पक्ष जो कि किसी संपत्ति का स्वामी है, वो किसी दूसरे पक्ष को एक निश्चित भुगतान के बदले में वह संपत्ति इस्तेमाल करने का अधिकार देता है। मान लीजिए मेरे पास एक फर्नीचर या एक टेबल है और आपको उस टेबल को उपयोग करने की आवश्यकता है। मैं आपको यह टेबल बेचूँगा नहीं, बल्कि एक प्रकार से मैं आपको इसे किराए पर दूँगा। आप एक निश्चित भुगतान के बदले में मेरी इस टेबल का उपयोग कर सकते हैं। इसलिए हम कह सकते हैं कि लीज की जो यह व्यवस्था है वो किसी संपत्ति को एक निश्चित अवधि के लिए किराए पर देने जैसी है। संपत्ति का जो स्वामी होता है वो पट्टाकार कहलाता है, जबकि उसका जो उपयोग करता है वो पट्टाधारी कहलाता है। इस प्रकार का वित्तीयन या यह स्रोत ऐसी संपत्तियों के मामले में बड़ा ही प्रचलित है जो तीव्रता से बदलते तकनीकी विकास के कारण शीघ्र अप्रचलित हो जाते हैं। यानी यदि कोई ऐसी मशीन है मान लीजिए जिसकी तकनीक बड़ी जल्दी बदलती है, ऐसे में कोई कंपनी या व्यवसाय उस मशीन पर करोड़ों रुपए या लाखों रुपए खर्च करके खरीदने की बजाय यह कोशिश करती है कि कहीं से वो मशीन उसे किराए पर मिल जाए, क्योंकि उसे पता है कि यदि आज हम करोड़ों रुपए खर्च करके खरीद भी लें तो कुछ समय बाद तकनीक बदलने से यह मशीन बेकार हो जाएगी। ऐसे में ऐसी मशीनों का इस्तेमाल किराए पर लेके करना ही बेहतर माना जाता है। इसके निम्नलिखित लाभ निकल कर आते हैं। सबसे पहला, जो पट्टाधारक यानी जो उपयोग करता है उसे बड़े ही कम निवेश पर एक बड़ी संपत्ति प्राप्त हो जाती है। दूसरा, इसमें प्रलेखीकरण बहुत सरल होता है, ज्यादा झंझट नहीं होते, इसलिए इसका वित्तीयन बड़ा आसान माना जाता है। तीसरा, पट्टाधारक द्वारा जो लीज का किराया भुगतान किया जाता है उसे वो अपनी लाभ की गणना में से घटा सकते हैं, क्योंकि यह एक व्यय है। तो यह एक प्रकार से उनके कर को बचाने में, कर के भुगतान को बचाने में भी सहायता करता है, क्योंकि एक व्यय के भांति वो उसे अपने लाभ में से घटा सकते हैं। इसके अलावा इस प्रकार से वित्त लेने पर स्वामित्व या व्यवसाय पर भी नियंत्रण नहीं होता या नियंत्रण कम नहीं होता, क्योंकि यदि मैं किसी से एक मशीन किराए पर ले रहा हूं, एक प्रकार का मैं ऋण ले रहा हूं, लेकिन वह व्यक्ति मेरे व्यवसाय पर नियंत्रण नहीं पाएगा, तो इससे मेरे व्यवसाय पर मेरा नियंत्रण कम नहीं होगा। इसी तरह इस प्रकार के समझौते से मेरी ऋण लेने की क्षमता पर भी कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, क्योंकि इसे एक प्रकार का ऋण नहीं माना जाता, तो मेरे ऋण लेने की क्षमता बनी की बनी रहती है, तो मैं आगे और भी ऋण ले सकता हूँ। लीज देने वाले व्यक्ति यानी पट्टाकार के लिए भी एक अच्छी चीज होती है, क्योंकि उसे अपनी संपत्ति को किसी को देना भी नहीं पड़ता, संपत्ति का स्वामित्व तो उसके पास ही रहता है।
और उसे एक निरंतर किराया भी मिलते रहता है। इसकी कुछ सीमाएँ इस प्रकार है। कई बार इस व्यवस्था में संपत्ति के उपयोग पर कई प्रकार की रोक लगाई जाती है, जैसे कि हो सकता है कि पट्टा धारक को संपत्ति में किसी प्रकार का परिवर्तन करने की अनुमति ना हो, क्योंकि स्वामित्व तो पट्टाकार के पास ही है ना, पट्टा धारक तो केवल उपयोग कर रहा है, उसके पास उसका स्वामित्व अधिकार नहीं है, तो वो उसमें किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं कर पाएगा। दूसरा, पट्टे के समझौते का नवीनीकरण ना होने पर व्यवसाय के संचालन में दिक्कत आ सकती है। इसका अर्थ यह हुआ कि यदि एक व्यक्ति ने किसी दूसरे व्यक्ति से कोई मशीन मान लीजिए पट्टे पर ली थी, अब यदि वो व्यक्ति उस समझौते को दोबारा से नहीं चालू कर रहा है, जब उसका समय खत्म हो जाए, मान लीजिए पांच साल के लिए था, तो पांच साल खत्म होने पर यदि वो व्यक्ति उस समझौते का नवीनीकरण नहीं करेगा तो पट्टा धारक के सामने एक समस्या खड़ी हो जाएगी कि पिछले कुछ समय से वह उस मशीन के भरोसे अपना व्यवसाय चला रहा था, अब इस व्यक्ति ने उसे आगे देने से मना कर दिया, अब पट्टा धारक के सामने एक समस्या उत्पन्न हो जाएगी। तीसरा, उपकरण यदि अनुपयोगी है या पट्टा धारक लीज अनुबंध को इसकी अवधि से पहले ही समाप्त करना चाहता है तो इसके बदले में कई बार उसे एक ऊंची राशि का भुगतान करना पड़ता है। चौथा, पट्टा धारक कभी भी उस संपत्ति का स्वामी नहीं बन पाता, इस कारण उसे उस संपत्ति का अवशेष मूल्य भी नहीं मिलता। राशि का भुगतान करने के बाद भी हम उस संपत्ति के स्वामी नहीं बन रहे, तो क्या फायदा फिर इसका। तो ये इसकी कुछ कमियां थी जिनका ध्यान रखते हुए सामान्यतः व्यवसाय या कंपनियां तभी इस समझौते की तरफ जाती हैं जब कोई बहुत बड़ी मशीन या संपत्ति हो जो निरंतर बदलती हो, तो उस पर एक बड़ी राशि निवेश करने से अच्छा है उसे कुछ समय के लिए लीज पर या किराए पर ले लिया जाए। बच्चों, पूंजी का अगला स्रोत है सार्वजनिक जमा। सार्वजनिक जमा उस स्थिति में प्राप्त किया जाता है जब एक संगठन सीधे जनता से धन जमा करके प्राप्त करते हैं। सार्वजनिक जमा पर साधारणतः बैंक जमा पर दिए गए ब्याज से ऊंचे दर पर ब्याज दिया जाता है ताकि जनता आकर्षित हो कंपनी में पैसे जमा कराने के लिए। जब कंपनी इस प्रकार के स्कीम या योजना को लेकर आती है तो जो व्यक्ति संगठन में राशि जमा कराना चाहते हैं उन्हें इसके लिए एक फॉर्म भरना होता है, उस फॉर्म के साथ राशि जमा करानी होती है। इसके बदले में संगठन उन्हें एक जमा प्राप्ति की रसीद देता है जो कि उनके ऋण का प्रमाण स्वरूप होता है। कंपनियां साधारणतः तीन वर्ष तक के लिए सार्वजनिक जमा की राशि को आमंत्रित करते हैं। कम समय के लिए बड़ी राशि प्राप्त करने का यह एक अच्छा स्रोत है कि सीधा आप जनता से राशि जमा के रूप में प्राप्त करें। अब इसके गुण यह है कि सबसे पहली बात तो यह है कि एक सरल प्रक्रिया है, इस पर किसी प्रकार का प्रतिबंध या शर्तें नहीं होती जैसा कि बैंकों आदि से मिलने वाले ऋण अनुबंधों में होती है।
दूसरा, सार्वजनिक जमा पर किया गया व्यय बैंक व वित्तीय संस्थाओं से लिए गए ऋण की लागत से कम होता है। तीसरा, सार्वजनिक जमा आमतौर पर कंपनी की परिसंपत्तियों पर प्रभाव नहीं डालती, क्योंकि इसके बदले में कंपनी को अपनी संपत्तियाँ गिरवी नहीं रखवानी पड़ती। इसलिए सार्वजनिक जमा लेने के बाद भी कंपनी की परिसंपत्तियों को अन्य स्रोतों से ऋण जुटाने के लिए उपयोग में लाया जा सकता है। जमाकर्ताओं के पास वोट देने का अधिकार भी नहीं होता, इसी कारण कंपनी का नियंत्रण भी प्रभावित नहीं होता। अब यदि इसकी सीमाओं की बात की जाए तो सबसे पहली बात यह है कि नई कंपनियों के लिए यह एक मुश्किल काम होता है, क्योंकि नई कंपनियों को जनता पैसे नहीं देगी, क्योंकि उस पर जनता का भरोसा नहीं होगा। तो नई कंपनियों के लिए इस प्रकार कोष जुटाना कठिन काम होता है। दूसरा, यह वित्त प्रबंधन का विश्वास योग्य स्रोत नहीं है, क्योंकि जरूरी नहीं कि जब कंपनी को जरूरत हो तो जनता सहयोग करे, कई बार जनता सहयोग नहीं करेगी। तीसरा, इसको जुटाना कठिन होता है, खासकर यदि राशि बहुत बड़ी हो तो। इसलिए कंपनियाँ यदि थोड़े लंबे समय के लिए देखती हैं तो वो इसके बजाय अंश पूंजी के ऊपर ज्यादा भरोसा करती हैं। यह केवल थोड़ी सीमित राशि और सीमित समय के लिए हो तो ही ठीक रहता है। तो ये चार प्रकार के हमने स्रोत अभी तक देखे हैं: सार्वजनिक जमा, लीज वित्तीयन, व्यापारिक साख व संचित आय। अब हम इस भाग के अंत में एक और स्रोत पर चर्चा करेंगे ताकि आप इन पाँच स्रोतों पर घर जाकर अच्छे से पुनः अध्ययन कर सकें। वित्त का अगला स्रोत है वाणिज्यिक पत्र। यह अल्प अवधि का एक वित्तीय स्रोत है। हालाँकि भारत में इसका प्रारंभ बहुत पहले हुआ, करीब नब्बे के दशक के आसपास इसकी शुरुआत हुई। व्यापारिक पत्र या वाणिज्यिक पत्र सामान्यतः बड़ी कंपनियों द्वारा, जिनकी अच्छी साख है, जिनकी बाजार में एक अच्छी पहचान है, ऐसी कंपनियों द्वारा अल्प अवधि के लिए बड़ी राशि जुटाने का एक अच्छा तरीका है। यह एक गैर जमानती प्रतिज्ञा पत्र होता है, अर्थात इसके बदले में कंपनी अपनी किसी संपत्ति को जमा नहीं कराती, इसको गिरवी नहीं रखती। इसीलिए केवल बड़ी कंपनियाँ ही इसके द्वारा कोष जुटा सकती हैं, क्योंकि बिना कुछ गिरवी रखे तो लोग सिर्फ ऐसी कंपनियों को ही पैसा देंगे ना जिन पर उन्हें बहुत भरोसा हो। तो केवल बड़ी कंपनियाँ इसके, इसको जारी कर सकती हैं। इसकी अवधि 90 दिनों से लेकर तीन दिनों तक की हो सकती है। वह सामान्यतः इसे एक फर्म द्वारा दूसरी फर्म को या बीमा कंपनियों को, पेंशन योजनाओं या बैंकों को ही जारी किया जाता है। आम जनता इसमें पैसा नहीं लगाती।
क्योंकि यह पूर्ण रूप से असुरक्षित स्रोत होता है। तो यह कंपनी द्वारा अन्य कंपनियों या बैंकों आदि को ही जारी किया जाता है। इसलिए केवल अच्छी साख वाली फर्में ही इसको जारी कर पाती हैं। इसके लाभ यह है कि सबसे पहली बात तो इसे बिना किसी जमानत के बेचा जाता है, इस पर किसी प्रकार की शर्तें नहीं होती। इसके अलावा यह स्वतंत्र रूप से हस्तांतरणीय होता है, इसलिए इसकी तरलता अधिक होती है, इसे बड़े आसानी से हस्तांतरित किया जा सकता है। वह इसके अलावा इसमें कोषों की प्राप्ति अबाध गति से होती है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आती, आप बार-बार इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसकी कुछ सीमाएं भी हैं, जैसा कि हमने बार-बार बोला कि केवल अच्छे वित्तीय स्थिति वाली बड़ी कंपनियां या फर्में ही इसका इस्तेमाल कर सकती हैं, नई फर्मों को इस प्रकार से धन नहीं मिलेगा। दूसरा, इस माध्यम से जो राशि जुटाई जा सकती है वह किसी भी एक समय में आपूर्तिकर्ताओं के पास उपलब्ध अतिरिक्त रोकड़ तक सीमित है। अर्थात जो लोग कंपनी को पैसा दे रहे हैं, जो फर्में या जो बैंक कंपनी को पैसा दे रहे हैं, जितना उनके पास होगा उसी के अनुसार ही तो कंपनी को मिलेगा। अब इसमें जनता के पास जाके असीमित राशि तो प्राप्त नहीं कर सकते हम, तो एक सीमित राशि जो कि राशि देने वालों के पास उपलब्ध अतिरिक्त रोकड़ तक ही सीमित है, उतना ही इसमें प्राप्त कर सकते हैं। ये इसकी कुछ मुख्य सीमाएं हुई। तो बच्चों, आज हमने पांच प्रकार के स्रोतों पर चर्चा की है। इससे पहले हमने पूंजी के प्रकार व पूंजी के स्रोतों के विभिन्न प्रकारों के वर्गीकरण की भी बात की। मैं चाहूंगा कि आप इन सभी स्रोतों पर एक गहन अध्ययन करें, इसको फिर से देखें, क्योंकि ये सभी बहुत महत्वपूर्ण हैं आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से भी। इस अध्याय के अगले भाग में हम कुछ और बेहद जरूरी चीजों की बात करेंगे, जैसे कि शेयर डिबेंचर यानी अंश व ऋण पत्र, जो कि आपको आने वाले कक्षाओं में भी काम आएंगे। तो आप आज के भाग में सीखी गई बातों को अच्छे से अध्ययन करें ताकि आप अगले भाग में जब आएं तो आप नई चीजों को सीखने के लिए तैयार रहें। आज के इस भाग में इतना ही। धन्यवाद।